स्वागत है आपका अपने YouTube channel GreenLine Solution पर। और आज हम लोग पढ़ेंगे इसमें coding decoding पार्ट थ्री। इसमें ख़त्म हो जाएगा सारा, ठीक है। पार्ट वन पार्ट टू बता चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको सबसे पहले देख लीजिएगा, इसके आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इसका फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए यहाँ पर बोल रहा है यदि किसी सांकेतिक भाषा में इंडिया को, ये देखिए ये कोड लिखा गया है, तो उसी भाषा में इंग्लैंड को क्या लिखा जाएगा। इंडिया का ये कोड दिया गया है, मतलब यहाँ सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, ये देखिए इंडिया हो गया। इंडिया का कोड जो लिखा गया है यहाँ पर nine one four four nine one, मतलब ये नौ यहाँ पर चौदह, इसको फिर दिया हुआ है चार नौ एक दिया गया है। इसको देखिए किस तरह से समझेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि इसका कोड यहाँ एक दो तीन चार पाँच अक्षर दिया हुआ है, ये ये भी पाँच अक्षर होगा, तो एक ये तो बन जाएगा, फिर ये दो, फिर इसको बनाएंगे ये तीन, ये चार, ये पाँच, इस तरह से, ठीक है। और ऐसे भी अगर आपको ये तुरंत पता चल जाएगा, क्योंकि ए का देखिए कितना होता है अपना कोड कितना होता है इसका वन होता है, आई का नौ होता है, ठीक है। तो मतलब सारा का कोड दिया गया है। तो हम लोग से पूछ रहा इंग्लैंड का क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए लिख लेते हैं इंग्लैंड, ठीक है। यहाँ पर इंग्लैंड लिख लेते हैं, इंग्लैंड का कोड बोल रहा है। तो देखिए यहाँ पर ई का हम लोग जानते हैं फाइव, इसका चौदह होता है, जी का सात होता है, एल का यहाँ पर बारह होता है, ए का वन होता है, एन का चौदह होता है, डी का चार होता है। एक बार फिर आप लोग को याद दिला दूँ, ये हम कैसे लिखते हैं, इतना जल्दी आप भी लिख सकते हैं और याद करने का विधि बहुत ही सरल है। इसका ट्रिक मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, तो आप जा कर के वो ट्रिक वाला वीडियो देख लीजिए, उसका भी लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये कौन ऑप्शन मैच कर रहा है यहाँ पर, तो देख रहे हैं यहाँ पर हम लोग का पाँच चौदह सात बारह ग्यारह ये चौवालीस। तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन नंबर इसका ये हो जाएगा राइट आंसर, पाँच चौदह सात बारह ग्यारह चौवालीस, पाँच चौदह सात बारह ग्यारह चौवालीस, ठीक है। देखिए दूसरा प्रश्न बोल रहा है यदि किसी सांकेतिक भाषा में मदर को देखिए इस तरह से कोडिंग किया गया है, तो उसी भाषा में फैमिली को किससे निरूपित किया जाएगा, मतलब ये कोड दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, एम एम का ये चौदह मिल रहा है। सबसे पहले डायरेक्ट देख लीजिए, एम का चौदह मिल रहा है, ओ ओ का कितना होता है, तो यहाँ पर ये एम का तो चौदह दिया हुआ है, ओ का तो यहाँ पर सोलह दिया हुआ है, सबका थोड़ा अलग अलग दिया गया है। तो सबसे पहले इसको लिख लेते हैं, वही बेहतर रहेगा। M O T H E R, ये मदर हो गया। इसका देखिए यहाँ पर चौदह है, एम के सामने चौदह है, ओ का कितना हो जाएगा सोलह दिया हुआ है, टी का दिया हुआ है, देखिए टी का कितना है, ये इक्कीस दिया हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए टी के बाद एच है, एच का कितना दिया हुआ है, नाइन दिया हुआ है। फिर ई, ई का देखिए कितना कोडिंग दिया गया है, ई का यहाँ पर देखिए छः दिया गया है। आर का देखिए कितना, ये उन्नीस ऐसे निरूपित कर रहा है। तो यहाँ पर हम लोग से पूछ रहा है कि फैमिली को इस तरह से किस प्रकार करेंगे। यहाँ पर देखिए फैमिली को किस तरह से करेंगे, ये फैमिली का, ठीक है। तो देखिए फैमिली को किस तरह से करेंगे यही पूछ रहा है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि एम का तो तेरह होता है, लेकिन यहाँ पर चौदह लिखा गया, मतलब एक एक्स्ट्रा जोड़ दिया गया है। जो इसका अपना कोड होता है उससे एक आगे बढ़ा दिया गया, एक जोड़ दिया गया। वो का पंद्रह होता है, लेकिन यहाँ पर वन करके सोलह कर दिया। टी का बीस होता है, लेकिन यहाँ पर इक्कीस कर दिया। उसी तरह से क्या करेंगे, एफ का हम लोग जानते हैं कितना होता है सिक्स, तो सिक्स ना लिख करके एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। ए का एक होता है, एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दो। एम का तेरह, एक जोड़ देंगे ये चौदह हो जाएगा। आई का नौ, एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दस। फिर यहाँ पर एल का बारह, एक जोड़ देंगे तेरह। वाई का पच्चीस, एक जोड़ देंगे छब्बीस। जिसमें ये ऑप्शन दिया होगा वही इसका आंसर होगा। इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर सात दो चौदह दस किसमें है, सात दो सात दो चौदह दस तेरह छब्बीस, ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए बोल रहा है सांकेतिक भाषा में गोल्ड को अड़तीस तथा बुक को तैंतालीस लिखा जाता है, तो उसी सांकेतिक भाषा में लाइन को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसको बनाते हैं, ये गोल्ड सबसे पहले लिख लेते हैं गोल्ड। गोल्ड का देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ पर, गोल्ड का दिया हुआ है ये अड़तीस दिया हुआ है, ठीक है। और बुक का दिया हुआ है ये तैंतालीस दिया हुआ है, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि ये गोल्ड का अड़तीस किस तरह से दिया हुआ है। सबसे पहले सबका अपना अपना कोड लिखते हैं, जिस तरह से हम लोग को ट्रिक से याद है उसको लिखते हैं। यहाँ पर इसका कितना हो जाएगा सेवन, मतलब सात, ठीक है। और यहाँ पर ओ का ये पंद्रह, एल का यहाँ पर हो जाएगा बारह, डी का हो जाएगा चार। अब देखिए यदि इसको जोड़ देते हैं बारह चार सोलह, सोलह और पंद्रह कितना हो जाएगा इकतीस और सात ये अड़तीस आ जाएगा। मतलब यदि सबको जोड़ देते हैं सात प्लस पंद्रह प्लस बारह प्लस चार, तो ये आ जाता है हम लोग का अड़तीस आ जाता है, ठीक है। ये अड़तीस आ जाता है। यहाँ पर देखिए ठीक से लिख देते हैं, ये अड़तीस आ जाता है। उसी तरह से बुक का भी देख लेते हैं वैसा काम कर रहा है कि नहीं। तो बी का यहाँ पर कितना होता है दो, और ओ का ये पंद्रह, फिर ओ का पंद्रह, के का होता है ग्यारह, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और यहाँ पे दस चालीस और तीन तैंतालीस, ये भी जोड़ने पर आ रहा है। मतलब ये तीनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाता है, तैंतालीस आ जाता है। इसका मतलब हम लोग का जो लाइन का पूछा है इसी तरह से निकालना पड़ेगा। एल I O N जो लाइन का पूछा गया, देखिए तो एल का कितना होता है, एल का बारह, आई का नौ, ओ का पंद्रह, एन का चौदह, ये तीनों को जोड़ देंगे, ये जो इसका योगफल आएगा वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले इसको जोड़ लेते हैं। ये पाँच चार नौ और नौ अट्ठारह और दो बीस, बीस का जीरो, बाकी दो, दो और एक तीन, चार और एक ये पाँच, मतलब ये पचास आ गया। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर किसी सांकेतिक भाषा में लक का कोड दिया गया है और गेट का भी दिया गया है, तो उसी भाषा में बेस्ट का क्या होगा ये हम लोग से पूछ रहा है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं हम लोग यहाँ पर ये लक का इतना कोड ये लाया कैसे है, ठीक है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोग को सबसे पहले यहाँ पर लक का लिखना पड़ेगा। एल का कितना हो जाता है तो बारह होता है, यू का इक्कीस, सी का तीन और के का ग्यारह होता है। इसको सबसे पहले हम लोग लिख देंगे। उसके बाद <clears throat> देखिए ये जो अपना कोड इसका दिया गया है वो क्या क्या है, ये दिया गया है यहाँ पर पंद्रह दिया गया है, फिर पंद्रह के बाद कितना है, ये छः है, फिर यहाँ पर छः मान लेते हैं, फिर कितना है छः के बाद देखिए यहाँ पर ये चौबीस दिया गया है, चौबीस, फिर क्या दिया गया है सोलह दिया गया है, ठीक है। इसको इस तरह से सेटिंग करेंगे ताकि ये शब्द में मिल जाए, ठीक है। और फिर यहाँ पर लिखेंगे गेट, ये गेट, गेट का जो होता है हम लोग जो जानते हैं यहाँ पर जो इसका अपना कोड होता है, जी का सेवन, इसका वन और यहाँ पर टी का, यहाँ पर टी का हो जाएगा ये बीस और फिर ई का हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो इसका दिया गया है बीस दिया गया है, फिर दिया गया है छब्बीस दिया गया है, छब्बीस, फिर टी का कितना दिया गया है सात दिया गया है और फिर ई का ये बाईस दिया गया है। अब देख रहे हैं कि किस तरह से ये कोडिंग हो रहा है। इसको सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। देखिए ये बीस और सात जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सत्ताईस, छब्बीस एक सत्ताईस, बीस सात सत्ताईस, बाईस पाँच सत्ताईस, मतलब जस्ट इसका उल्टा विपरीत दिया हुआ है, हाँ विपरीत शब्द दिया हुआ है इसका। मतलब देखिए यहाँ पर ये जी हो गया, इसका बीस, बीस का यहाँ पर सेवन दिया गया, मतलब ये सेवन, सेवन किसका होता है तो जी, तो यहाँ पर सेवन जी का होता है और बीस किसका होता है तो बीस एस का होता है, मतलब एस और जी विपरीत शब्द है। हम बताए थे कि विपरीत शब्द तभी होगा जब दोनों का जो कोड को यदि जोड़ देंगे और वो सत्ताईस के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही है, पंद्रह बारह सत्ताईस, इक्कीस और छः सत्ताईस, चौबीस और तीन सत्ताईस, सोलह ग्यारह सत्ताईस। तो हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, किसका मांग रहा है, देखिए बेस्ट का पूछ रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे ये बेस्ट लिख लेंगे। इसका अपना कोड हम लोग जो जानते हैं वो क्या लिखेंगे, बी का दो, ई का पाँच, एस का उन्नीस और टी का बीस, ये जानते हैं। अब यहाँ पर ऊपर में कितना रख देंगे कि ये सत्ताईस हो जाए, तो सत्ताईस में दो घटा दीजिए, कितना बचा पच्चीस, सत्ताईस में पाँच घटा दीजिए तो बाईस, सत्ताईस में उन्नीस घटा दीजिए तो आठ, सत्ताईस में बीस घटा दीजिए तो सात बचेगा। कौन है यहाँ पर देख लेते हैं आंसर। देखिए पच्चीस और बाईस आठ सात, ठीक है, देखिए पच्चीस बाईस आठ सात, मतलब इसका जो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पच्चीस बाईस आठ सात, पच्चीस पच्चीस बाईस आठ सात, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग वहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से कोडिंग दिया हुआ है। यदि आप ये दिमाग से बनाएंगे आपको बहुत आसानी लगेगा और बहुत ही सिंपल विधि से बनेगा ये, ठीक है। बहुत लोग क्या करते हैं, इसका कोई ट्रिक याद रख लेते हैं उल्टा वर्ड का, वो आपको याद रखना नहीं है। सिंपल यहाँ दोनों का अपोजिट क्या करना है, सत्ताईस याद रखना है तो आपका काम बन जाएगा। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में सेंचुरी को 106 तथा स्टार को अंठावन लिखा जाता है तो उसी भाषा में हंड्रेड को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये आप लोग के लिए छोड़ देते हैं, इसको बना करके आप यदि समझ गए होंगे तो कमेंट में इसका आंसर दीजिएगा। कमेंट में इस प्रश्न को लिखिएगा पी वन, ठीक है, पी वन का A S W, P one का आंसर कितना होगा, तो आप पी वन लिख करके इसका आंसर करिएगा, ठीक है। इसमें नंबरिंग नहीं दिए हैं। ये भी दूसरा प्रश्न आप लोग के लिए छोड़ देते हैं। मद्रास का कोड यहाँ पर छप्पन लिखा गया है तो चेन्नई का बोल रहा है क्या होगा, ठीक है। तो इसको पी टू बोलिएगा और पी टू का होमवर्क में आप बताइएगा, ठीक है। पी वन वो हो गया, ये पी टू हो गया, प्रश्न वन ये प्रश्न टू, दोनों का बताइएगा कितना आएगा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, बोल रहा है यदि ए यहाँ पर दिस इम्प्लाइज, ये मतलब इम्प्लाइज है यहाँ पर दो, बी इम्प्लाइज यहाँ पर थ्री, सी इम्प्लाइज फोर तथा आगे भी अक्षरों का क्रम इसी प्रकार हो तो संख्या आठ छः सोलह तेरह सोलह आठ छब्बीस के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त होगा, ठीक है। मतलब बोल रहा है कि सबका देखिए यहाँ पर कोड दिया गया है, अपना से ये कोड दिया गया है, अपना से कोड बनाया गया है, तो बताइए कि इतना कोड के लिए कौन सा शब्द आएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि ए का जो दिया गया है ये दो दिया गया है, बी का दिया गया है तीन दिया गया है और सी का कितना दिया गया है, चार दिया गया है। ये तीनों से पकड़ना है कि कोड कैसे दिया गया है। अब देखिए एक का अपना कोड, सबसे पहले जब भी आप रीजनिंग बनाए पहले अपना कोड जरूर लिखिए, बी का दो, सी का तीन। तो देखिए एक में कितना, देखिए एक से दो चला गया, मतलब एक इसमें ऐड किया गया होगा। इसमें भी अगर वन ऐड कर देते हैं तो तीन, इसमें भी अगर वन ऐड कर देते हैं तो ये चार, मतलब ये वन ऐड किया गया है तीनों में, तब जा कर के ये बना है संख्या, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हम लोग को दिया हुआ है आठ कॉमा छः, ये सोलह दिया हुआ है, तेरह सोलह आठ और ये छब्बीस, ये जो दिया गया है इसमें क्या करना पड़ेगा हम लोग को, एक संख्या तो देखिए आगे बढ़ के इसका कोड रहता है, तो क्या करेंगे हम लोग, कि एक घटा देंगे इसमें तो जस्ट पीछे वाला मिल जाएगा, आठ से एक घटा देंगे सात, यहाँ पर छः में एक घटा देंगे पाँच, सोलह का पंद्रह लिख देंगे, तेरह का बारह लिख देंगे, सोलह का पंद्रह लिख देंगे, आठ का सात लिख देंगे, छब्बीस का पच्चीस लिख देंगे, ठीक है। मतलब देखिए यदि आपको बोला जाए कि दो तीन चार से आप बताइए क्या कोड लिखेंगे, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर दो तीन चार से क्या शब्द बना था, तो दो में एक घटाएंगे, सारा में एक घटा देंगे, तभी ना दो में एक गया एक, तीन में एक गया दो, चार में एक गया तीन, तभी ना ये एक दो तीन से बना है ए बी सी। मतलब जो कोड दिया गया उसमें से एक घटाते हैं तो, तो उसी तरह से जो कोड दिया गया है इसमें एक घटा दिए। अब देखिए सेवन किसका होता है, ग्रुप ऑफ सेवन याद है ट्रिक, ई का पाँच, पंद्रह ओ, बारह यहाँ पर एल, फिर पंद्रह ओ, फिर सात ग्रुप ऑफ सेवन, फिर पच्चीस ये वाई। तो देखिए कौन मिल रहा है यहाँ पर, ये जियोलॉजी हो गया। देखिए यहाँ पर जियोलॉजी, ये ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आपका coding डिकोडिंग से एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। आप बस आपको क्या करना है, पार्ट वन, पार्ट टू और प्लस ट्रिक का वीडियो, ये तीनों वीडियो आप जा करके देख लीजिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न बोला, यदि किसी कूट भाषा में मोहन को छप्पन दो तीन सात ये तथा उमा को आठ पाँच तीन लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में हनुमान को क्या लिखा जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले लिख लेते हैं मोहन, एच ए एन, ये हो गया मोहन। मोहन का लिखा गया है, मतलब एम का दे दिया गया है फाइव, ओ का दिया गया है सिक्स, एच का मान लेते हैं ये कितना दिया गया है, एम का फाइव, ओ का सिक्स, फिर एच का हो जाएगा टू, ए का हो जाएगा थ्री और एन का हो जाएगा सेवन। ये कोई अपना कोड दिया गया है इसका, ठीक है। और यहाँ पर उमा का कोड दिया गया है, देखिए आठ पाँच तीन, ये हो गया आठ, ये हो गया पाँच, ये हो गया तीन। तो हनुमान का पूछ रहा है, तो देखिए हनुमान का कोड क्या होगा। तो यहाँ सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि इस तरह से जो कोडिंग दिया गया है यहाँ पर कुछ पता नहीं चल रहा है। तो यहाँ पता नहीं चल रहा है, इसका मतलब किसी का कोड जो है आ, सेम मिलेगा, उसी से पता कर लेंगे। देखिए किसका कोड सेम मिल रहा है, किसी का तो ज़रूर मिलेगा। देखिए यहाँ पर ये मिल रहा है एम का यहाँ भी, एम का यहाँ भी, मतलब फाइव। और किसी का मिल रहा है ए का, देखिए यहाँ पर थ्री, यहाँ पर थ्री, मतलब जो ए का कोड है अपना कोड वो थ्री है, ये अपना तरह से कोड दिया गया है। एम का कितना है, फाइव है। तो उसी तरह से ये सारा का कोड अपना अपना ही कोड है इसका। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ए के जगह कितना बैठाएंगे, थ्री, यहाँ पर भी थ्री, और यहाँ पर एम का कितना हो गया फाइव, तो यहाँ बैठा देंगे फाइव। इसी तरह से यदि यू का देखें, देखिए यू के सामने कितना है आठ है, तो आठ बैठा देंगे। एन का देखिए कितना है सेवन है, तो यहाँ पर सेवन, यहाँ पर सेवन, और एच, एच का देखिए एच का कितना है दो, ये तेईस अठहत्तर पाँच सौ सैंतीस, ये देखिए ये तेईस नहीं है, तेईस अठहत्तर पाँच सौ सैंतीस, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है यदि किसी सांकेतिक भाषा में टॉम का जो कोड है वो बारह है और डिक का यहाँ पर देखिए कितना दिया लिखा जाता है, डिक का ये नाइन है और हैरी को उसी में उसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये टी ओ एम का दिया हुआ है, ट्वेल्व दिया हुआ है, ठीक। तो ये पकड़ना ही कैसे हो रहा है पहले, फिर यहाँ पर दिया हुआ है ये देखिए नाइन दिया हुआ है। तो यहाँ क्या करेंगे, टी ओ एम, टी का कितना होता है, सबसे पहले अपना कोड लिखते हैं हम लोग, तो टी का बीस, ओ का कितना होता है पंद्रह, एम का कितना होता है तेरह। फिर से बार बार कह रहे हैं यदि आपको ये तुरंत याद नहीं होता है, नहीं रहता है, आप जा कर के इसका ट्रिक वीडियो देखिए, आप जीवन में उसको कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, यदि यहाँ पर तो ये बारह है और यहाँ पर एक देखिए संख्या भिन्न भिन्न है, सबको यदि जोड़ दिया जाए बीस पंद्रह और तेरह को, पंद्रह तेरह को जोड़ देंगे पाँच तीन आठ, दो और दो चार, ये देखिए कितना गया अड़तालीस। यदि अड़तालीस को ये चार और आठ को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। मतलब इसी तरह से इसका कोड लाया गया है। तो यहाँ पर सारा का लिख देते हैं हम लोग, देखिए इसमें काम करता है कि नहीं। डी का चार, आई का नौ, सी का तीन, के का ग्यारह। अब जोड़ दीजिए ग्यारह और तीन यहाँ पर कितना हो जाएगा, ग्यारह तीन चौदह हो जाएगा, चौदह और सात बीस, बीस दो बाईस, बाईस और चार ये बाईस चार हो गया छब्बीस, बाईस और चार ना, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रहा है, ग्यारह तीन चौदह नौ बाईस हो जाएगा यहाँ पर ना, बाईस और यहाँ पर हो जाएगा और ये तेईस चार सत्ताईस आ जाएगा, यहाँ पे मिस्टेक हो रहा था जोड़ने में सत्ताईस। अब देखिए यहाँ पर दो सात को जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, ये नौ आ जाएगा, टू प्लस सात करेंगे सेवन करेंगे तो ये नौ आ जाएगा। मतलब इसी तरह से इसका कोडिंग किया गया है। तो देखिए यहाँ पर हैरी को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा, H A double R Y, इसका कोड क्या हो जाएगा। तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, एच का लिखेंगे, एच का यहाँ पर सेवन, ये एट, एच कैसा लगता है आठ के जैसा ट्रिक से वन, आर का कितना हो जाएगा अट्ठारह, ये अट्ठारह, वाई का कितना होगा पच्चीस। सारा को पहले जोड़ कर लेते हैं, ये आ जाएगा अठारह अठारह छत्तीस और ये नौ पैंतालीस, पाँच पचास और यहाँ पर पचास, ये सत्तर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए सत्तर आ गया, अब इसको जब जो, जोड़ेंगे तो सात प्लस जीरो कितना आ जाएगा, ये सेवन ही आ जाएगा। ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न, ये ये अलग टाइप का है। एक कूट भाषा में वन टू थ्री का अर्थ है गर्म फिल्टर्ड कॉफ़ी, तीन पाँच छः का अर्थ है बहुत गर्म दिन तथा पाँच आठ नौ का अर्थ है दिन और रात। तो बहुत के लिए कौन सा अंक प्रयोग हुआ है। देखिए यहाँ पर लिख लेते हैं, यहाँ पर वन टू थ्री का जो अर्थ है गर्म फिल्टर्ड फिल्टर्ड कॉफ़ी, ठीक है। फिर यहाँ पर बोल रहा है थ्री फाइव सिक्स का अर्थ है बहुत गर्म दिन, बहुत गर्म दिन। उसके बाद फिर है यहाँ पर पाँच आठ नौ का अर्थ है दिन और रात, ये दिन और रात। तो बहुत के लिए कौन सा अंक आएगा? देखिए यहाँ पर सबसे पहले इस तरह के प्रश्नों को करने के लिए क्या करेंगे, ये दोनों में क्या क्या कॉमन मिल रहा है ये चीज़ को देखना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये तीन मिल रहा है और यहाँ पर भी तीन मिल रहा है। इस ये दोनों में क्या मिल रहा है, देखिए यहाँ गर्म मिल रहा है, यहाँ भी गर्म मिल रहा है, मतलब गर्म के लिए कितना हो गया यहाँ पर तीन हो गया। गर्म के लिए कोड कितना हो गया, तीन हो गया। अब यहाँ पर देख रहे हैं ये दोनों में क्या मिल रहा है, तो यहाँ पर पाँच मिल रहा है, ये पाँच, यहाँ पर भी पाँच मिल रहा है ये दोनों में। और ये दोनों में क्या मिल रहा है, तो देखिए यहाँ पर मिल रहा है दिन और यहाँ पर भी मिल रहा है दिन, दिन दिन मिल रहा है, मतलब दिन के लिए कितना हो गया, पाँच हो गया। अब बचा है रात के लिए, रात का तो नहीं चाहिए, क्या चाहिए हम लोग को, बहुत चाहिए था ना, बहुत के लिए। देखिए बहुत के लिए क्या करेंगे, अब देखिए इसमें से तो दो का हो गया, तीन पाँच हो गया, मतलब इसका गर्म का, ये दिन का हो गया। दिन का कितना, तो दिन का यहाँ पाँच, गर्म का, गर्म का तीन। तो देखिए जो शेष बचा वो किसके लिए हो जाएगा, बहुत के लिए हो जाएगा। बहुत के लिए कौन हो जाएगा, छः हो जाएगा। सिंपल है, option number A is the right answer. यहाँ पर देखिए लास्ट प्रश्न को देख लेते हैं, उसके बाद आपका coding डिकोडिंग का सारा रीजनिंग खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बोल रहा है किसी सांकेतिक भाषा में, ये देखिए कैट लू लिम का अर्थ दिया हुआ ड्रिंक हॉट कॉफ़ी। यहाँ पर देखिए ये इसको पढ़ सकते हैं, कुश लिम जिम का अर्थ है कॉफ़ी एंड टी, तथा जिम लू ये नीट का अर्थ है सेल हॉट टी, ठीक है, एन आई टी भी पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या करते हैं, सबसे पहले लिख लीजिए किसका क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, इसका जो अर्थ दिया हुआ है वो हम लोग का दिया हुआ है drink hot coffee, hot coffee, फिर यहाँ पर जो दिया गया है, ये देखिए सारा लिख लिए जिसका अर्थ दिया हुआ था। यहाँ पर इसका अर्थ ये दिया हुआ था ड्रिंक हॉट कॉफ़ी, इसका भी अर्थ यहाँ पर दिया हुआ था, ये भी लिख लिए, ठीक है। तथा जिमलू नीट, इसका भी अर्थ दिया हुआ था सेल हॉट टी, ये भी लिख दिए, ठीक है। आप देखिए ये दोनों में क्या क्या कॉमन मिल रहा है, तो यहाँ पर देखिए क्या क्या कॉमन मिल रहा है। यहाँ पर भी देखिए इसमें लिम है और यहाँ भी लिम है, तो दोनों में तो कॉमन मिलेगा। यहाँ पर देखिए कॉफ़ी और यहाँ पर भी क्या मिल रहा है, कॉफ़ी, ठीक है। तो कॉफ़ी यहाँ देखिए, यहाँ क्या मिल रहा था दोनों में, लिम लिम, यहाँ पर कॉफ़ी कॉफ़ी हो गया। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग कि लिम को बोल सकते हैं कॉफ़ी। उसके बाद देखना है, फिर देखिए ये दोनों में कुछ मिल रहा है, यहाँ पर मिल रहा है, यहाँ पर टी है, यहाँ पर भी टी है, मतलब इसको यहाँ पर सर्किल जैसा बनाते हैं, ये दोनों में टी टी मिल रहा है। फिर यहाँ पर देखिए जिम, ये जिम, मतलब जिम का हो गया टी। उसके बाद यहाँ पर लिख लेते हैं, फिर देखिए क्या मिल रहा है हम लोग को, यहाँ पर किसका पूछा गया, हॉट का पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए हॉट वर्ड किसमें, इसमें है और इसमें है, तो फर्स्ट और थ्री को यदि मिलाएंगे क्या कम, क्या क्या मिलेगा इसमें। देखिए ये हॉट यहाँ पर भी है, ट्रायंगल ले लेते हैं, हॉट यहाँ पर भी, ये दोनों में मिल रहा है। अब ये दोनों में जब मिलाएंगे तो क्या मिल रहा है, देखिए लू मिल रहा है, यहाँ भी ये लू मिल रहा है, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि लू का क्या हो गया, ये हॉट हो गया, ठीक। तो यहाँ बोल रहा है हॉट के लिए कौन सा, तो हॉट के लिए क्या हो जाएगा, लू ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पर देखिए लिम के लिए कॉफ़ी आया, जिम के लिए टी आया, लू के लिए हॉट या हॉट के लिए लो, ठीक है। तो यहाँ से आंसर क्या हो जाएगा, हॉट के लिए ये लू हो जाएगा। देखिए किस में है ऑप्शन, ये देखिए सी हो जाएगा, हॉट के लिए लू हो जाएगा। तो आपका ख़त्म हो गया। आशा करता हूँ कि आपको बहुत अच्छा से समझ में आया होगा। एक बार फिर से दोहरा देते हैं, आप इससे पहले इसका ट्रिक का वीडियो और पार्ट वन पार्ट टू देख लीजिएगा, और ये पार्ट थ्री है आपका coding decoding ख़त्म, आपको कहीं कोचिंग जाने की ज़रूरत नहीं है। फिर स्टार्ट करते हैं दूसरा वीडियो, ठीक है।